Hello students, I welcome you all back to AVKS Academy. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेवन ऐसे INSTRUCTIONS जो UPSC ने हमको दिया है, जो आपको एग्जाम जाने से पहले इम्प्लीमेंट करना है ताकि एग्जाम में जो है कोई आपको दिक्कत ना आए। ठीक है, आपको ये वीडियो स्किप नहीं करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे जरूर अपने दोस्त से भी शेयर करो ताकि उनको भी पता चले क्या-क्या मेन इंपॉर्टेंट INSTRUCTIONS है। सो वीडियो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको CAPF last 25 days के लिए कोई अगर आपको रिवीजन MATERIALS परचेस करने हैं देन हमारे पास अवेलेबल है AVKS का पेपर टू बुक, वो भी, वो भी लेटेस्ट वाला टिल नवंबर तक का अपडेटेड है। Next current affairs material available है, पेपर वन का ई मटेरियल अवेलेबल है। अगर आपको साइंस का जो है मटेरियल चाहिए तो साइंस का मटेरियल भी अवेलेबल है। Next thing is revision material, मतलब complete test series, paper one test series, paper two, current affairs पूरा मिला, मिला के नाइन नाइनटी नाइन, मतलब रिवीजन मटेरियल से स्पेशली लास्ट 25 डेज के लिए हमने फ्रेम किया है। और आपको जो भी डाउट्स आते हैं तो स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर्स दिख रहा है, उसके व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो। We will definitely help you out. तो ये ये मटेरियल जो है डेफिनेटली आपके लास्ट डेज प्रिपरेशन में बहुत ही हेल्प जरूर करेंगे। सो, अभी हम देखते हैं क्या-क्या वो इंपॉर्टेंट INSTRUCTIONS है जो हमें जरूर फॉलो करना है। First of all number three देख लो। सो थर्ड नंबर पे अगर आप देखते हो तो थर्ड नंबर पे आपको ई एडमिट कार्ड जो है प्रिंट आउट करके लेके जाना है आपके सेंटर पे, मतलब एग्जामिनेशन सेंटर पे। साथ ही साथ जब आप एप्लीकेशन फिल किए होंगे वो टाइम पे आपने एक आइडेंटिटी कार्ड का जो है नंबर दिया होगा, it may be voter ID, PAN card या आपका आधार कार्ड, जो भी आपने जो नंबर दिया होगा सेम आईडी आपको लेके जाना है, वो भी ओरिजिनल। ठीक है, अगर ओरिजिनल ना नहीं लेके जाओगे समझ लो आप you will face difficulties in your examination hall. ठीक है, तो आपको जो है compulsory admit card print out लेके जाना है और एप्लीकेशन भरते वक्त आपने जो भी फोटो आइडेंटिटी प्रूफ दिया होगा वही आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे जो है लेके जाना है। नेक्स्ट आप फिफ्थ इंस्ट्रक्शन देख लो। ठीक है, फिफ्थ इंस्ट्रक्शन मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो जो भी ओएमआर आपको मिलता है आपके एग्जामिनेशन डे में, सो फिल करते वक्त बहुत ही ध्यान से फिल करो। अगर समझ लो कोई भी मिस्टेक वहां पे हो जाता है, मतलब बबलिंग करते वक्त कोई भी मिस्टेक हो जाता है, देन आपका कंप्लीट वो एग्जाम, मतलब वो साल बर्बाद हो गया समझ लो। ठीक है, सो कोई मिस्टेक वहां पे नहीं करना है, वो बुकलेट फिर से आपको नहीं मिलेंगे। आप यहाँ पे क्लियरली दिया है will render the answer sheet liable to rejection, मतलब रिजेक्ट हो जाएगा आपका। ठीक है, तो ओएमआर शीट जो है अभी से ही मतलब आप फिल करना सीख लो, अभी से ही फिल करना सीख लो। ठीक है, नेक्स्ट सिक्स्थ इंस्ट्रक्शन है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट ऑल सब लोग टाइम पे चल जाते हैं एग्जामिनेशन सेंटर पे, लेकिन फ्यू थोड़े लोग होते हैं जो लेट जाते हैं, तो उनके लिए है स्पेशली टेन मिनट्स पहले, समझ लो एग्जाम आपका दस बजे है तो नाइन फिफ्टी को जो है गेट्स क्लोज हो जाएँगे, ठीक है, आपको अंदर अलाउ नहीं करेंगे नाइन फिफ्टी के बाद, ठीक है, तो वो आप जो है थोड़ा ध्यान पे रख लो। नेक्स्ट आपका है ट्वेल्थ इंस्ट्रक्शन, एक सेकेंड, या ट्वेल्थ इंस्ट्रक्शन इन्होंने भी थोड़ा हाईलाइट करके रखा हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हो यूज नॉर्मल और सिंपल रिस्ट वॉचेस, ठीक है, आप आ, क्या बोलते हैं नॉर्मल डायल जो वॉचेस होते हैं ना, ऐसे ही वॉच आपको पहन के जाना है, कोई आपको डिजिटल वॉचेस पूरा not allowed. Normal watches, simple wrist watches जो भी है वही आपको पहन के जाना है। बेटर है कि डायल वाला पहन के जाओ, that is more than enough, ठीक है, आ, वो थोड़ा आप ध्यान रखना है। नेक्स्ट थर्टींथ इंस्ट्रक्शन काफी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं, there will, यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, there will be a penalty that is negative marking for wrong answers marked by a candidate in both question papers of the examination. See here, both paper मतलब पेपर वन पेपर टू हो गया, लेकिन ये जो है गलत है। गलत मतलब हमने भी कंफर्मेशन किया है, इसके इसके बाद ही हम आपको बता रहे हैं। पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम में ही जो है नेगेटिव मार्किंग होने का चांस है। डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होता नहीं है, तो पेपर टू में नो नेगेटिव मार्क्स, ठीक है। तो काफी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं हमें, काफी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं। सो पेपर टू में no negative marking, paper one में आपका नेगेटिव मार्किंग है, क्योंकि पेपर वन में आप रॉन्ग आंसर देने का चांस है, लेकिन पेपर टू में ऐसा नहीं है ना, वहां पे कोई ऑप्शंस नहीं दिए जाएंगे ना रॉन्ग करने के लिए। सो, जो आपने सही लिखा है सही, नहीं तो गलत लिखा है तो गलत। सो पेपर टू में no negative mark, paper one में ही जो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग दिया गया है। नेक्स्ट फोर्टीन वाला हम देखते हैं instruction, very important answers other than those made by black ball point pen will not be evaluated, ठीक है। सो इसका मतलब यह है कि आपको जो ओएमआर शीट मिलता है, नेक्स्ट uh, आपको अटेंडेंस शीट जो मिलता है वो आपको ब्लैक पेन से ही फिल करना है, ठीक है, क्योंकि वो जो ओएमआर शीट होते हैं, अटेंडेंस शीट होते हैं, सारे स्कैन होते हैं, ठीक है। स्कैन करते वक्त ब्लैक ब्लैक पेन जो है थोड़ा इफेक्टिवली वहाँ पे परफॉर्मेंस देता है, तो आपको यूज़ करना है ब्लैक बॉल पॉइंट पेन, ठीक है। अगर आप यूज़ नहीं करते हो तो रिजेक्ट होने का भी चांस है, तो वो ध्यान पे रखो। सेवनटीन में फिर से यहाँ पे क्लियरली उन्होंने दे दिया है, candidate may note that all the entries in the OMR sheet for objective type paper one and entries in the scannable attendance uh, list, that is SAL, for both paper 1 and paper 2 should be filled up by Black ball point pen only. तो कंपलसरी आपको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही यूज़ करना है, ठीक है। जो भी आपको अटेंडेंस शीट मिलते हैं या ओएमआर शीट मिलता है, पेपर वन हो या पेपर टू, दोनों का आपको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही यूज़ करना है। Is it clear? सो ये रहा। इसके अलावा और कुछ हमको इम्पोर्टेंट नहीं लगा, बस ये जो है आपको आ, हम इन्फॉर्म करना चाहते थे क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे। Hope your doubt is clear now and all the best. थोड़ा और मेहनत करो and thank you, thank you very much.